Hello friends, welcome back to my channel golukisaojirasoi. आज हम एक इंस्टेंट नाश्ता बनाने वाले हैं जो कि एकदम कम तेल में बनेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहेगा, हेल्दी भी रहेगा और टेस्टी भी रहेगा। तो चलो बनाते हैं। आज का जो नाश्ता हम बनाने वाले हैं वो बनने वाला है आलू से। तो इसलिए यहाँ पे मैंने दो आलू लिए हुए हैं जिसे मैंने छील लिया है। अभी ये आलू को मैं थोड़े से छोटे-छोटे टुकड़े कर लेती हूँ। ऐसे ही आलू को काट लेते हैं। दोनों आलू को मैं ऐसे ही काट लेती हूँ। अभी ये आलू के टुकड़ों को मैं डाल रही हूँ मिक्सी के जार में। अभी आलू के साथ हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने ले ली है चार पांच हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। इसके साथ ही इसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा अदरक। तो ये एक इंच अदरक लिया हुआ है, इसे अभी हम अच्छे से पीस लेते हैं। ये देखो यहाँ पे मैंने आलू को पीस लिया है, पूरा बारीक हो चुका है, बिना पानी के ही पीसा हुआ है, आलू में पानी रहता है। अभी इसे मैं निकाल रही हूँ मिक्सी बाउल में। अभी यह आलू में हम मिलाएंगे सूजी। तो यहाँ पे मैंने एक कप सूजी ली हुई है और इसे मैंने आलू में डाल दी है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे लिया हुआ है आधा कप दही। ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेना है। इसे अभी हम मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। दही, सूजी, आलू अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है ये और बहुत जल्दी बन भी जाता है। ये देखो यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसे अभी हम थोड़ा सा साइड में रख देते हैं। यहाँ पर गैस पर मैंने एक तड़का पैन रख दिया है और उसमें डाला है एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई। एक चम्मच राई डाल दी है मैंने इसमें। इसके साथ ही अभी मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच चने की दाल। चने की कच्ची दाल ली हुई है, वो मैंने इसमें डाल दी है। इसके साथ ही इसमें डालूंगी एक चम्मच उड़द की दाल। इसे थोड़ा सा पकने देते हैं।
दोनों दालों को थोड़ा सा पकने देना है। जब ये दोनों दाल तड़कने लग जाए तब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अभी हम इसमें डालते हैं थोड़ी से करी लीव्स। ये देखो, ये तड़का यहाँ पे तैयार हो चुका है। ये तड़का भी हम लगा लेंगे बैटर में। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। पूरे तड़के को बैटर में मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसमें डालते हैं स्वादानुसार नमक। नमक को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया। बारीक कटा हुआ धनिया मैंने इसमें डाल दिया। आप चाहे तो इसमें गाजर, शिमला मिर्च भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने वेजिटेबल्स यूज़ नहीं करे हैं आज। अभी यहाँ पर मैंने ये एक इडली की प्लेट ली हुई है और इसे मैं तेल से ग्रीस कर लेती हूँ ताकि हम जो नाश्ता बनाएंगे वो इसमें चिपकेगा नहीं। पूरी प्लेट में हम तेल लगा लेते हैं। दोनों प्लेट को तेल लगा लेते हैं क्योंकि दोनों प्लेट में नाश्ता आएगा। हमें नाश्ता पकाना है, इसलिए मैं इसमें डाल रही हूँ इनो। एक चम्मच इनो डाला हुआ है मैंने इसमें और इसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा पानी भी डाल दिया और इसे अच्छे से अभी हम मिक्स कर लेते हैं। एकदम हल्के हाथों से मिक्स करना है, ऐसे ही हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेते हैं। और ये बैटर एक एक चम्मच मैं डाल देती हूँ इडली के प्लेट में। ये देखो, यहाँ पे मेरे दोनों इडली के प्लेट्स भर गए हैं। अभी इसे हमें पकाना है, तो उसके लिए मैंने गैस पर स्टीमर रखा हुआ है और उसमें पानी उबल रहा है, उसी में ये प्लेट्स अभी रख देते हैं। दोनों प्लेट्स रख देते हैं इसके ऊपर और इसे अभी ढककर हम 10 मिनट पकने देते हैं। 10 मिनट में ये नाश्ता हमारा पक जाएगा। ये देखो, ये इडलियाँ फूल गई है यहाँ पर, मतलब हमारा नाश्ता अभी पक चुका है। देख लेते हैं इससे स्टिक डालकर। ये देखो, ये एकदम क्लीन निकल रही है, मतलब नाश्ता अच्छे से पक चुका है। अभी हम इसे ठंडा होने देते हैं। ये देखो, यहाँ पे ये ठंडा हो चुका है। अभी इसे चम्मच से निकाल लेते हैं। बहुत ही इजीली निकल जाते हैं।
ये देखो, इसे ऐसे ही हल्के हाथों से हम निकाल लेते हैं। ये देखो कितने मस्त इडली निकली हुई है। ऐसे ही बाकी की इडली भी हम निकाल लेते हैं। तो ये बन गया हमारा आज का नाश्ता। आलू की इडली कितनी मस्त दिख रही है, खुशबू भी बहुत ही मस्त आ रही है और खाने में भी इडली बहुत ही टेस्टी लगती है। ये बिना टोमेटो सॉस या बिना चटनी के भी इडली अच्छी लगती है। तो आप भी इस इडली को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना, सबको ये इडली बहुत पसंद आएगी। Thank you.